Dear children, have you seen this logo? प्यारे बच्चों, क्या आपने ये लोगो देखा है? This is the logo of Project Tiger. ये Project Tiger का लोगो है। This project was launched by Government of India in 1973. ये प्रोजेक्ट भारत सरकार ने सन 1973 में शुरू किया था। The main objective of this project was to ensure the survival and maintenance of the tiger population in India. इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य भारत में बाघों को बचाना और उनकी संख्या को बढ़ाना है। बच्चों, क्या आपने कभी सोचा कि हमें Project Tiger की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि बाघों की संख्या दिन प्रतिदिन कम होती जा रही थी। संरक्षण से इनकी संख्या में वृद्धि होती है, इसलिए Project Tiger जैसी परियोजनाएं शुरू की जाती हैं। Children, when there were more plants in forests, बच्चों, जब वनों में बहुत सारे पौधे थे, मैनी स्पीसीज लाइक, बहुत सारी प्रजातियां जैसे lions, शेर, एलिफेंट्स, हाथी, वाइल्ड बफेलोस, जंगली भैंसे एंड बारहसिंघा, बारहसिंघा were found in all the forests. ये जंतु सभी वनों में पाए जाते थे। Animals whose numbers are diminishing to a level that they might face extinction are known as the endangered animals. वे जंतु जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम होती जा रही हो और वे विलुप्त हो सकते हों, उन्हें हम संकटापन्न जंतु कहते हैं। Some of the threatened wild animals like, कुछ महत्वपूर्ण संकटापन्न वन्य जंतु जैसे कि black buck, काले हिरण, वाइट आइड बक, सफ़ेद आंखों वाले हिरण, एलिफेंट, हाथी, गोल्डन कैट, सुनहरी बिल्ली, pink headed duck, गुलाबी सिर वाली बतख, घड़ियाल, घड़ियाल, मार्श क्रोकोडाइल, कच्छ मगरमच्छ, पाइथन, अजगर।
rhinoceros, गेंडा, etcetera. These animals are protected and preserved in our wildlife sanctuaries. इन सब जंतुओं को अभ्यारण्यों में सुरक्षित और संरक्षित रखा जाता है। Indian sanctuaries have unique landscapes, broad level forests, mountain forests and bushlands in deltas of big rivers. भारतीय अभ्यारण्यों में बड़े ही अनूठे दृश्य भूमि हैं। बड़े समतल वन, पहाड़ी वन और बड़ी नदियों के डेल्टा की झाड़ी भूमि अथवा बुशलैंड हैं, जहाँ पर ये जीव जंतु स्वतंत्र विचरण करते हैं। Students, dinosaurs which became extinct a long time ago due to climatically change in the environment. बच्चों, डायनासोर तो आपको याद ही होंगे। ये लाखों वर्ष पूर्व धरती से विलुप्त हो चुके हैं, क्योंकि धरती पर जलवायु परिवर्तन इनके अनुकूल नहीं था। Survival of some other animals has become difficult because of disturbances in their natural habitat. इसी तरह अन्य प्रजातियों को भी उनके प्राकृतिक आवास में छेड़खानी के कारण खतरा पैदा हो गया है। Small animals are much more in danger of becoming extinct than the bigger animals. बड़े जंतुओं की अपेक्षा छोटे प्राणियों के विलुप्त होने की संभावना ज़्यादा होती है। एट टाइम्स वी किल, हम मार डालते हैं स्नेक्स, सांप, फ्रॉग्स, मेंढक, लिजर्ड्स, छिपकली, बैट्स, चमगादड़ एंड आउल्स और उल्लू without realizing their importance in the ecosystem. इनका परितंत्र में महत्व जाने बिना ही हम इन्हें मार डालते हैं। They might be small in size but their role in the ecosystem can not be ignored. हाँ, हो सकता है कि ये आकार में छोटे हैं, परंतु परितंत्र में उनका योगदान अनदेखा नहीं किया जा सकता है। They form part of the food chains. वे आहार श्रृंखला का एक भाग हैं। An ecosystem is made of all the living organisms, plants, animals and microorganisms in an area along with non-living components such as climate, soil, river deltas, etc. किसी क्षेत्र के सभी जैव घटक जैसे पौधे, प्राणी एवं सूक्ष्मजीव व अजैव घटकों जैसे जलवायु, भूमि, मिट्टी, नदी, डेल्टा, इन सब के मिले जुले रूप से ही किसी परितंत्र का निर्माण होता है। Red data book is the source book which keeps a record of all the endangered animals and plants. Red data पुस्तक वह पुस्तक है जिसमें सभी संकटापन्न स्पीसीज का रिकॉर्ड रखा जाता है। There are different red data books for plants, animals and other species. पौधों, जंतुओं और अन्य स्पीसीज के लिए अलग-अलग रेड डेटा पुस्तकें हैं। Do you identify these birds? क्या आप इन पक्षियों को पहचानते हैं? These are migratory birds. ये प्रवासी पक्षी हैं। Migratory birds fly to far away areas every year during a particular time because of climatic changes. जलवायु में परिवर्तन के कारण प्रवासी पक्षी हर साल दूर के क्षेत्रों से एक निश्चित समय पर उड़कर यहाँ आते हैं। They fly for laying eggs as the weather in their natural habitat becomes very cold and inhospitable. वे यहाँ अंडे देने आते हैं क्योंकि जहाँ वे रहते हैं वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड होती है, इसलिए उस स्थान पर जीवन यापन करना कठिन होता है। Birds who cover long distances to reach another land are known as migratory birds. ऐसे पक्षी जो उड़कर दूर के क्षेत्रों तक लंबी यात्रा करते हैं, प्रवासी पक्षी कहलाते हैं।